अगर आपने ये कॉन्सेप्ट जान लिया ना तो बैंक्स कैसे ट्रेड करते हैं, इंस्टीट्यूट्स कैसे ट्रेड करते हैं, कहाँ एंट्री बनाते हैं, कितना बड़ा आरआर रखते हैं, कितना ज़्यादा पैसा वो बनाते हैं, आप इमेजिन नहीं कर सकते। चीज़ों को समझ नहीं सकते कि कितने लेवल तक वो आपको ट्रैप करते हैं। किसी दिन आप लोग ओवरनाइट पोजीशन लेके जाते हो इस फॉलिंग में, अगले दिन वो गैप अप खोलकर आपकी सारी पोजीशंस के स्क्वायर अप करवा देते हैं, पर आपको लगता है नहीं गैप फिल होगा, फिर अगले दिन गैप अप जब तक दम तोड़ देते हैं जब तक आपको लगता है नहीं भाई अब तो मार्केट में जो बुलिश बेरिश रन था बुलिश आ गया, और जिस दिन आप सोच लो उसी दिन मार्केट गिर जाता है। क्या ऐसा होता है? नहीं होता। अगर होता है ना तो कमेंट में पक्का लिख के बताएगा क्या ऐसा होता है या नहीं होता, because ये हमारे साथ आपके साथ हमेशा और डेली होता है। कभी एक कैंडल बाद में तो कभी एक कैंडल बाद में होता ही रहेगा। तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर में एक खुलासे का, जिसका नाम है market analysis for tomorrow for those जो अपनी ओवरनाइट पोजीशन लेके गए हैं, जो अपने आप को एक टू स्मार्ट ट्रेडर बोलते हैं। उन too smart traders and trap traders and SMC traders, ICT, price action indicator, उनको दूर रखते हुए हम चीज़ों को, मार्केट को बहुत बारीकी से नेकेड आई। नेकेड आई का मतलब होता है चीज़ों को समझना, आगे बढ़ना और देखना कि एग्जैक्टली मार्केट में अभी चल क्या रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास चार्ट है निफ्टी का। निफ्टी में हम देख पा रहे हैं एक घंटा। वाई हम एक घंटा क्यों यूज़ कर रहे हैं? हमेशा जब भी आप एनालाइज करें, एक दिन की छुट्टी हो या वीकेंड हो, तो हमेशा एक घंटे का टाइम फ्रेम रखो, सो that आपको एक बिगर पिक्चर दिखेगी। तो एक घंटे टाइम फ्रेम में थोड़ा छोटा करेंगे तो हम साफ साफ देख पा रहे हैं कि मार्केट ने एक डाउन आया, देन एक पुल बैक लिया, फिर एक डाउन आया, और अगली बार भी जो डाउन आ सकता है वो भी इस प्रकार डाउन आ सकता है। क्यों? क्योंकि मार्केट में हमने फिबोनाची बनाया हुआ है और ये point two point three level के पास है, मतलब एक डिस्काउंट जोन है जहां से अगर हम शॉर्ट करते हैं तो हमें एक अच्छा प्राइस रहेगा और एक अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो रहने वाला है, राइट। और ये जो लो कटा है वो एक सिंगल रैली से, तो ये फेक भी हो सकता है, अगर जो हो सकता है और होने में फ़र्क हो जाता है। तो इसलिए हम लॉन्ग पोजीशन ओवरनाइट नहीं ले रहे हैं, तो इसलिए हमें इंट्राडे लेना है तो हमें इंटरडे इंटरडे लेवल्स देखने पड़ेंगे। ये है हमारे सपोर्ट, ये ट्रेंड लाइन है। अब ये ट्रेंड लाइन काम की क्यों है? क्योंकि इसके ऊपर एक हाई राइज फॉर्मेशन बना हुआ है, बट ये हाई राइज पे अभी तक क्लोजिंग नहीं हुई है, तो अभी तक हम कंसिडरेशन नहीं कर सकते ट्रेंड लाइन काम की है या नहीं। मतलब काफी लोग बोलेंगे इस लो को तोड़ देता तो market we are going to short. No, please don't do this. अगर आपने इसको शॉर्ट किया, पुल बैक लिया, रिटेस्ट पे शॉर्ट मारने की कोशिश करी तो शायद आप लूज कर सकते हैं। हो सकता है आप उस दिन के लिए पैसा कमा ले, हो सकता है कि आप उस दिन के लिए या इस एक्सपायरी तक के लिए आप ऑप्शन को जीरो भी करके जा सकते हैं। तो कल के लिए इंपॉर्टेंटली बात करें तो हमेशा मैं अगले दिन की इंपॉर्टेंस की बात करें तो मैं हमेशा पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे देखता हूँ। अगर मैं ध्यान से देखूँ पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे, तो इस पर्टिकुलर विक को देखो, इस विक के बाद में मार्केट इसी पर्टिकुलर एरिया के सपोर्ट पे चल रहा है। मतलब मेरे लिए जो है निफ्टी का लास्ट डे, मतलब जो कि जो कि मंडे है, उस दिन का जो लो है वो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है।
अगर उस लो को मार्केट तोड़ता है तो हमारे पास में इस पर्टिकुलर लेवल से एक लॉन्ग पोजीशन बनेगी। मैं लेवल लिख देता हूँ 19365 टू 19370 लेवल। अगर यहाँ मिलता है तो दोस्तों बेहिचक आप एक लॉन्ग ट्रेड ले सकते हो। अलॉन्ग विद that long के साथ स्केल्पिंग भी आप कर सकते हो अगर आप स्केल्पर लवर हो तो। अगर मान लो मार्केट कॉस्ट टू कॉस्ट खुलता है, कोई बड़ा गैप अप गैप डाउन नहीं खुलता इन that case, तो दोस्तों ये लाइंस आपके लिए मैं ले लेता हूँ। ये लाइंस आपके लिए दी गई हुई है। ये लाइंस लिखी लगाई कैसी हैं, पिछली बार का क्लोजिंग प्राइस, उसके हाईएस्ट प्राइस को जितने पॉसिबल है हमने उन लाइंस को यूज़ किया है। अगर आप इन लाइंस को देखना चाहते हैं कैसे यूज़ होता है, ये कोई इंडिकेटर नहीं है, राइट। आप यहाँ देख सकते हो कोई सारे इंडिकेटर अन अनक्लिक है, तो ये इंडिकेटर नहीं है, ये मैनुअल लाइन्स है। आप इन लाइन्स को कैसे ट्रेड करते हैं, आप इन लाइन्स के ऊपर अगर कैंडल क्लोज होता है और रिटेस्ट देता है, then you go for to another line as a target with stop loss of same candle. Okay, तो हम इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं, बट ये लाइन जब भी काम की जब आपको ट्रेंड पता हो तो। ओके, तो अभी हम बात करते हैं हमारे Bank Nifty का। Same exact bank Nifty, bank Nifty तो इतने प्यारे लेवल पे है, अगर एक बार ये फूक भी मार दो ना तो भी गिर सकता है। <laughs> ठीक है, तो तुम्हें डराएंगे नहीं because आपने ओवरनाइट पोजीशन ली हुई है। कमेंट में जरूर बताना, मैं देखना चाहता हूँ कि ओवरनाइट पोजीशन में कितना बड़ा गैप अप गैप डाउन से आप डर रहे हैं नहीं डर रहे। तो चलिए एक घंटे के टाइम फ्रेम में अगर बात करें तो एक घंटे टाइम फ्रेम में Bank Nifty के अंदर में एक लोअर लो सिचुएशन बनी हुई है और ये लोअर लो सिचुएशन बहुत फास्ट तरीके से एक ही सिंगल मंथ में, एक ही सिंगल कॉन्ट्रैक्ट में वापस आ चुकी है। नीचे वाली ट्रेंड लाइन लगभग बहुत अच्छी है, हाई राइज फॉर्मेशन के साथ चलती ऊपर चल रही है, but in case of bank Nifty second trend line वो भी बहुत अच्छी है और ऊपर क्लोजिंग इस बार दिया है, मतलब ये एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन है। मतलब अगर मार्केट ऑलमोस्ट 43,500 को क्रॉस करके नीचे क्लोज कर देता है तो you can say कि अब अपन मार्केट के अंदर में एक शॉर्टिंग ले सकते हैं। अदरवाइज अनटिल एंड अनलेस अगर आप इंट्राडे प्लान कर रहे हैं कल के लिए तो तीन मिनट टाइम फ्रेम में जाइए और चीज़ों को देखिए। तीन मिनट टाइम फ्रेम में आपको दिखेंगी बहुत ही प्यारी एरिया जहां कल का हाई और कल के लो के बीच में जहां मार्केट कंसोलिडेट कर रहा है। अगर मार्केट इस पर्टिकुलर एरिया पे आता है तो यहाँ एक डबल बॉटम बना हुआ है और डबल बॉटम बहुत स्ट्रांग है। अगर इस एरिया पे अगर आपको फिबोनाची मार्क किया जाए from the last low to the high, तो आप कल इस particular line which is रफली 43,774 से लॉन्ग ले सकते हैं। बट याद रखिएगा वहाँ कैंडल क्लोज होने के बाद डिसीजन लेना, कैंडल से पहले डिसीजन मत लेना। अगर आप कैंडल से पहले डिसीजन ले रहे हैं तो पैसा बनाना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि हो सकता है कि वो खुलते ही गिरता गिरता चला जाए, राइट। और एक बार हम आखिरी में देख लेते हैं हमारी प्यारी सी न्यारी सी निफ्टी का जो कि गिफ्ट निफ्टी है वो कहाँ ओपन हो रहा है, राइट। अब पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में देखा जाए तो लगभग कॉस्ट पे है, कोई बड़ी मोमेंटम नहीं है। आखिरी में thanks to vote, बेसिकली आप लोगों ने बहुत ही अपना कीमती समय मेरे को इस वीडियो में शॉर्ट सी वीडियो, अगर आप चाहते हैं इस सीरीज को हम कंटिन्यू रखें तो कमेंट में लिख के बताइएगा कि यस रवि भाई इसमें क्या क्या इंक्लूड करना चाहिए। और अभी तक आपने वीडियो देखी है तो किन्हीं दो लोगों के साथ में इस वीडियो को शेयर जरूर करें। धन्यवाद आपका कीमती समय देने के लिए। जय सिया राम।